Time and Work के। बहुत ही आसान है समय और कार्य को निकालना। फॉर्मूला हर कोई पूछना चाहता है, लेकिन इसमें फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा माइंड लगाने की जरूरत है। इसकी एक ट्रिक भी मैं बताऊंगा, बस माइंड लगाना है, ठीक है। सबसे पहले राम किसी कार्य को 12 दिन में कंप्लीट करता है, ठीक है। राम कोई भी वर्क है उसको 12 दिन के अंदर कंप्लीट कर लेता है और उसी दौरान एक श्याम भी है उसी कार्य को 15 दिन में पूरा कर सकता है, ठीक है। इन दोनों का केस बता दिया। तो अब ये पूछना चाहता है कि दोनों मिलकर, ठीक है, टीम वर्क के हिसाब से वो कितने दिन में कार्य को कंप्लीट करेंगे। अभी आप ये नहीं जोड़ सकते, 12 और 15 नहीं जोड़ सकते, 27 डेज नहीं आएगा। अब एक बात खुद सोचिए, जो एक इंसान काम 12 दिन में कर रहा है और दूसरा इंसान 15 दिन में कर रहा है, तो वो दोनों मिल जाएंगे तो बहुत कम दिन में, यानी इन एवरेज के हिसाब से कम दिनों में वो काम पूरा करेगा। इसीलिए हमें एक पैटर्न के हिसाब से चलना होगा और वो पैटर्न क्या होगा वो सुनिए। हम इसके कार्य को भाग निकाल लेते हैं, यानी वो एक कार्य को कितने दिन में करेगा, 12 दिन में करेगा, और 12 दिन में करेगा मतलब एक दिन में कितना कार्य करेगा, एक दिन में कितना कार्य करेगा। तो एक दिन में जो कार्य होगा राम का, राम जो है वो एक दिन में कार्य करेगा, बराबर आएगा एक बटा बारह भाग, एक बटा बारह भाग, यानी वो जो इस कार्य को कंप्लीट कर रहा था 12 दिनों में, वो एक दिन में एक बटा बारहवां भाग करेगा। हम समझ सकते हैं इस बात को। जैसे कि हम 25 पैसे को चार या एक रुपए को चार भागों में बांटेंगे तो उसे कहेंगे कि उसका एक बटा चौथाई भाग। तो इसी तरीके से हम कर रहे हैं कि राम जो है एक दिन में कार्य करेगा तो वो होगा एक बटा बारहवां भाग, ठीक है। दूसरे केस में श्याम अगर वो 15 दिन में कार्य कर रहा है तो श्याम जो है वो एक दिन में जो कार्य करेगा वो करेगा एक बटा पंद्रहवां भाग। एक दिन का कार्य निकाल दिया, ये टोटल था। अब हमने एक दिन का इनका कार्य निकाल दिया कि एक दिन में जो काम है ना वो एक बटा बारह भाग या एक बटा पंद्रह भाग ही कर सकता है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। अभी हमें क्या निकालना है, अभी हमें यह निकालना है कि वो एक दिन में दोनों अगर मिलकर काम करे, यानी राम प्लस श्याम, अगर ये दोनों मिलकर इस काम को करें एक दिन में, तो वो कितना कर सकते हैं, तो एक बटा बारह भाग प्लस में एक बटा पंद्रह भाग, ठीक है। इसका एलसीएम आ जाएगा 60, क्योंकि बारह पाँच साठ होते हैं और पंद्रह चौके साठ होते हैं। तो बारह पाँच साठ होता है तो यहाँ पे पाँच से मल्टीप्लाई और पंद्रह चौके साठ होता है तो यहाँ पे चार के साथ। तो ये आ जाएगा पाँच प्लस चार यानी नौ बटा साठ। नाइन अपॉन सिक्सटी जो है भाग काम करेंगे एक दिन के अंदर अगर ये दोनों मिल जाते हैं। अब एक बात समझिए, ये एक बटा बारह भाग कब बना जब वो बारह दिन में काम करता था, ये एक बटा पंद्रह भाग कब बना जब वो पंद्रह दिन में काम करता था। तो यहाँ पे इस भाग को कार्य में कन्वर्ट करने के लिए, यानी उसका टोटल कार्य या टोटल दिन में कितने दिन में वो कार्य कर रहा है वो इससे निकल गया। कैसे? इसको उल्टा कर दो, इस भाग को उल्टा कर दो, ये आ जाएगा टोटल। जैसे कि मैंने एक रुपए के चार भाग बोले थे, यानी चार भाग हो गया पच्चीस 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 एंड पच्चीस पैसों का। जब हम एक रुपए के चार भाग कर रहे हैं और हर पॉइंट की वैल्यू 25 है, 0.25 पैसे है, तो उस सिचुएशन में अगर इसे चार बटा एक कर देंगे तो वो एक रुपए वापस बन जाएगा। ठीक है, तो अभी हम क्या कर देंगे, इसको सिक्सटी अपॉन नाइन कर देंगे तो वो आ जाएगा दोनों मिलकर कितना काम करते हैं, कितने दिनों में काम करते हैं, वो आ गया। ठीक है, अब इसे कैंसिल भी कर सकते हैं, यानी थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री टू जा सिक्स, बीस बटा तीन। और जब ऐसे सवाल आते हैं तो इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखते हैं, यानी तीन छिके अठारह, फिर दो बच गया तीन दिन, यानी दोनों मिलकर छह सही दो बटा तीन दिन में इस कार्य को कंप्लीट करते हैं। दोनों मिलकर छह सही दो बटा तीन दिन लगाएंगे और इस काम को कंप्लीट करेंगे। अब करते हैं इसकी ट्रिक कि किस ट्रिक से आप कर सकते हैं। हमें पता है कि हमें दो ही लोग दिए गए हैं, राम एंड श्याम। जब दो ही लोग दिए गए हों और दोनों के दिनों की वैल्यू दी गई हो कि ये इतने दिन में कार्य करता है और ये इतने दिन में कार्य करता है, तो उसमें आप दोनों के दिनों को मल्टीप्लाई करेंगे, बटा में दोनों का जोड़ यानी 27, यही बनता ना, ओके, 27 कर दोगे, 15 और 12 की मल्टीप्लाई करोगे, 12 पाँच साठ होते हैं तो 6 और 12 एकम 12 और 6 18, 180 अपॉन 27 आ जाएगा। जब इसे कैंसिल करेंगे आप तीन के पहाड़े पे तो ये वही आ जाएगा सिक्सटी अपॉन थ्री यानी छह सही दो बटा तीन। इस फॉर्मूले को हम इस तरीके से लिखेंगे कि जब भी दो किसी भी इंसान की वैल्यू को पता करना है, काम को पता करना है, तो ए गुणा बी बटा में ए प्लस बी हम कर सकते हैं। ये इसकी ट्रिक है। तो आपको ये ट्रिक याद करनी पड़ेगी, इससे अच्छा है इसके बेसिक से कीजिए। देखिए शुरू में आपको, अब ये देखो, जब आप कॉम्पिटिटिव लेवल का एग्जाम देते हैं, एंट्रेंस एग्जाम देते हैं, उस समय आपके पास समय की कमी होती है, समय की बात है और समय की कमी होती है। तो जब समय की कमी होती है तो आपको ये चीजें लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। जब आपकी प्रैक्टिस हो जाती है, आपको डायरेक्ट पता है कि इसका मतलब एक बटा बारह भाग और इसका मतलब एक बटा पंद्रह भाग, दोनों को जोड़ दीजिए, अपना काम हो जाएगा। ठीक है, अभी करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इससे आप बहुत कुछ समझ जाएंगे। ठीक है, जो अगला प्रश्न हम कर रहे हैं उससे आप बहुत कुछ सीख जाएंगे, उम्मीद है मुझे आपसे, और उम्मीद पे तो दुनिया कायम है।
सब कुछ उम्मीद से चलता है डियर स्टूडेंट्स। तो मैंने जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया था उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं बुक को परचेज करने के लिए, और एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक करने के लिए बुक तो बेटा परचेज करनी पड़ेगी। अभी हम कर रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड। सीता, गीता वह रीता, तीन लोग हैं। पहला सीता, दूसरा गीता और तीसरा रीता। ये तीन लोग मिलकर कोई कार्य कर रहे हैं। सीता उसे 8 दिन में, गीता उसे 10 दिन में, वह रीता उसे 12 दिन में पूरा कर सकती है। ये उसे 8 दिन में पूरा करेगी और ये इसे 10 दिन में और ये इसे 12 दिन में काम को कंप्लीट करेगी। 8, 10 और 12। तो अब इसने पूछा है कि तीनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। तो जब ऐसी बात आ जाए तो हम इनका भाग बना लेंगे, यानी एक दिन में ये कितना करेगी आठ, एक बटा आठ भाग, ये कितना करेगी एक बटा दस भाग, ये कितना करेगी एक बटा बारह भाग। इसे कहते हैं भाग करना, किसी भी चीज को डिवाइड करना। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, अभी हम करेंगे अगला प्रोसेस। मैंने क्या बोला था, इन तीनों को क्या कर दो, ऐड कर दो। हमें पता है 8, इसका एलसीएम लेना पड़ेगा। क्या लेना पड़ेगा, एलसीएम लेना पड़ेगा। और एलसीएम ऐसा लेना पड़ेगा जो तीनों का कॉमन बने। अब यहां पे तीनों का कॉमन 120 बनेगा, 120। ठीक है, क्योंकि हमें पता है 8 की 15 से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, आठ पांच चालीस और आठ और चार बारह, वन ट्वेंटी। इसकी 12 से मल्टीप्लाई करेंगे 120, इसकी 10 से मल्टीप्लाई करेंगे 120, यानी तीनों का 120 बन रहा है। ये हमने ले लिया इसका एलसीएम। ऊपर बचेगा 15 एकम पंद्रह, बारह एकम बारह, दस एकम दस, पंद्रह और बारह पच्चीस और दस पैंतीस, सॉरी पंद्रह और बारह यहां पे सत्ताईस प्लस में दस सैंतीस, सॉरी 120। ये बना है डियर स्टूडेंट्स, एक दिन में कितना भाग वो इसका कार्य करते हैं। हमें क्या निकालना था, वो कितने दिनों में करेंगे, हम लिख देंगे one two zero upon thirty seven. और जब इसे सॉल्व करेंगे ना one two zero upon thirty seven, तो ये आएगा तीन सही नौ बटा सैंतीस दिन, यानी 3 दिन और बाकी का दिन है उसका नौ बटा सैंतीसवां भाग समय का जो बनेगा 24 आवर का, उसके हिसाब से इतने दिन में वो उस कार्य को कंप्लीट करेंगे। अब इसके लिए भी डियर स्टूडेंट्स वही ट्रिक है, लेकिन जब 3 लोगों की बात आ जाए तब हम 3 लोगों के हिसाब से चलेंगे। जैसे कि मैंने पहले किया था ए गुणा बी गुणा सी अपॉन, अब होगा A B plus B C plus A C.
जब इसे करेंगे, इनकी गुणा करेंगे, गुणा करेंगे, देखो कैसे, आठ गुणा दस गुणा बारह बटा में ए गुणा बी आठ ढाई अस्सी प्लस में दस और दो, दस और बारह बाईस प्लस में, सॉरी मल्टीप्लाई करनी है, ए गुणा B eighty plus B C one twenty plus A C बारह आठ नाइन्टी सिक्स, ठीक है, हो गया। अब इसे जब आप सॉल्व करोगे तो यही आ जाएगा तीन सही नौ बटा सैंतीस या one twenty upon thirty seven. जब इसे सॉल्व करोगे, कैंसिल आउट करोगे तो वही उत्तर हमें प्राप्त होगा। तो ट्रिक कैसी भी हो याद करनी पड़ती है, याद रखनी पड़ती है, लेकिन बेसिक कैसा भी हो दिमाग में आना चाहिए। बाद में ऐसे सवालों को हम करने में देर नहीं लगाएंगे, कंप्लीट होने में भी देर नहीं लगेगी। तो इसीलिए हम ट्रिक के भरोसे नहीं चलते, बेसिक के भरोसे चलते हैं। और हर बार कहता हूं कि बेसिक से ऊपर कुछ नहीं है गणित के अंदर, मैथ के अंदर। जब आप बेसिक को समझ लेते हो ना, तब आपको कोई भी नहीं रोक सकता उस प्रश्न को करने के लिए। लेकिन जब आप ट्रिक सीखते हो तो आपको वो ट्रिक ही रोक देगी उस प्रश्न को करने में, क्योंकि वो ट्रिक कभी तो भूलोगे आप। ट्रिक को आप ज्यादा समय तक याद नहीं रख सकते, ठीक है। अगला प्रश्न बहुत ही अच्छा है। रमेश वह नरेश किसी कार्य को छह दिन में पूरा कर सकते हैं। दो लोग हैं, रमेश और नरेश। रमेश और नरेश, दो लोगों की बात करेंगे, ठीक है। स्टेटमेंट ऐसे ही लिखूंगा मैं, आपको समझ में आ जाएगी। जब ये दोनों मिलकर काम करते हैं ना, तो वो करते हैं छह दिन में। कितने दिनों में? सिक्स डेज में। कितने दिनों में? छह दिन के अंदर वो दोनों मिलकर इस काम को कंप्लीट करते हैं। ओके, अब ये कहता है यदि अकेला रमेश उस दिन उस कार्य को दस दिन में पूरा कर सकता है। अब ये रमेश जो है ना, उसी कार्य को अकेला अगर करे तो वो कितने दिनों में कर सकता है? दस दिनों में कर सकता है। कितने डेज में करेगा? दस दिनों में करेगा। हमें निकालना है कि नरेश फिर कितने दिनों में इस कार्य को करेगा, नरेश उस कार्य को कितने दिनों में करेगा। इसी सवाल को करने में हमें उसका भाग निकालना पड़ेगा, यानी ये दोनों मिलकर एक दिन में कितना कार्य करते हैं, दोनों मिलकर उस कार्य को एक दिन में, एक डे के अंदर कितना करते हैं, एक बटा छह भाग। कितना करते हैं डियर स्टूडेंट्स? एक बटा छह भाग दोनों मिलकर। और नरेश अकेला, रमेश अकेला उस कार्य को करता है एक बटा दस भाग। एक दिन में कितना कार्य करता है? एक बटा दस भाग। तो अब देखिए दोनों मिलकर कितने कर रहे हैं, एक बटा छह भाग। अकेला अगर नरेश एक बटा दस भाग कर रहा है तो इसका निकाल देंगे ना, एलसीएम आ गया सिक्सटी।
सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी होता है तो ऊपर आ गया दस, यहाँ पे छः, क्योंकि दस छः के छः, सिक्सटी, ओके क्लियर। ये आ जाएगा फोर अपॉन सिक्सटी। ये four upon sixty dear students है क्या? ये है इसका एक दिन के कार्य का भाग। आगे इसे कट कर सकते हैं, दो दूनी चार, या चार के पहाड़े पे ये कट भी रहा है, चार एकम चार और चार पांचे बीस, वन अपॉन फिफ्टी। तो ये अकेला रमेश का आ गया कि ये जो रमेश है ना, नरेश सॉरी, ये कितने दिन में करेगा फिर, तो इसे पूरे दिन में से जो इस रमेश था उसको माइनस कर दीजिए, ये आ जाएगा नरेश, जो कि पंद्रह दिन के अंदर उस कार्य को कंप्लीट कर सकता है। कितने दिन में कर सकता है वो? पंद्रह दिन में कंप्लीट कर सकता है। तो देखा कितने अच्छे और प्यारे सवाल हैं। ऐसे ही सवाल अच्छे और प्यारे आपको आपकी बुक्स में मिलेंगे। परचेज कीजिए, पढ़िए और उन्हें समझिए। समझना जरूरी है डियर स्टूडेंट्स, करना भी जरूरी है। ठीक है, बुक को परचेज कीजिए। जो बुनियाद की तैयारी कर रहे हैं उनको एक सजेशन भी देना चाहता हूं। जो बुनियाद की तैयारी कर रहे हैं उन्हें बुनियाद की बुक परचेज नहीं करनी चाहिए, super 100 की बुक परचेज करनी चाहिए, ताकि नेक्स्ट ईयर वो, यानी अगले साल वो super 100 की तैयारी के लिए दोबारा से बुक ऑर्डर ना करें। एक काम के साथ दोनों काम हो जाएंगे। बुक आपको जो बुनियाद की मिलेगी और super 100 की मिलेगी, कंटेंट में कोई फर्क नहीं है, बस उनकी दो बुक है तो चैप्टर्स ज़्यादा हैं, तो वो चैप्टर्स ज़्यादा जो हैं वो करने की ज़रूरत नहीं है। कम चैप्टर कर लीजिए, मैं बता दूंगा कौन-कौन से आपको चैप्टर करने चाहिए। क्लासेस दे रहा हूं, उस क्लासेस के हिसाब से भी आप समझ सकते हैं। तो इसके ज़्यादा प्रश्न भी हम लेके आएंगे, समय और कार्य के और भी ज़्यादा प्रश्न हम लेके आएंगे, ठीक है। और, अ, उम्मीद है कि आपको ये प्रश्न तो समझ में आया होगा। एक प्रश्न और कर लेते हैं ताकि इस वीडियो को थोड़ा सा लंबा कर सकें। बच्चे कहते हैं कि 10 मिनट की वीडियो आ जाती है सर कई बार तो, और हम कंटेंट को समझ लेते हैं, हम बेसिक को समझ लेते हैं, लेकिन कुछ एक आधा प्रश्न और भी होता तो अच्छा होता, तो हम आज अच्छा कर देते हैं, ठीक है। रहीम, करीम और सलीम, तीन लोग हैं, तीनों लोगों की बात करेंगे। रहीम, करीम और सलीम, इन तीनों लोगों की बात करते हैं। रहीम, करीम और सलीम किसी कार्य को 4 दिन में पूरा कर सकते हैं। जब ये तीनों मिलेंगे ना, तीनों मिलेंगे तो उस कार्य को वो कितने दिनों में कर सकते हैं? 3 दिन दिया हुआ है ना, 4 दिन, सॉरी, 4 दिनों में कंप्लीट कर सकते हैं।
यानी अब यहीं से निकाल दो कि अगर वो एक दिन का कार्य निकालें तो वो होगा एक बटा चार भाग। कर देना चाहिए, ऐसा काम तो छोड़ना ही नहीं चाहिए, ठीक है। अब ये कहता है यदि रहीम वह सलीम उस कार्य को क्रमशः बारह दिन में तथा पंद्रह दिन में कर सकता है, यानी रहीम और सलीम, रहीम उसे बारह दिन में और सलीम उसे पंद्रह दिन में कंप्लीट कर सकता है, रहीम और सलीम, ठीक है, पंद्रह दिन में समाप्त कर सकते हैं। तो बताओ अकेला करीम कितने दिन में करेगा? करीम का निकालना है, करीम का नहीं पता कि ये कितने दिन में कर सकता है, लेकिन हमें इसका भाग पता है कि ये एक दिन में एक बटा बारह भाग कार्य करेगा और ये एक दिन में एक बटा पंद्रह भाग कार्य करेगा। सभी के कार्यों का भाग का हमें पता है और हमें ये भी पता है कि ये टोटल कार्य कितना है, एक बटा चार है। और इस टोटल कार्य में से अगर हम रहीम का कार्य घटा दें और सलीम का कार्य घटा दें तो वो बचेगा क्या? करीम का कार्य। करीम का कार्य बच जाएगा। कुल भाग में से इस दोनों को अगर घटा दें, इन दोनों के कार्य को घटा दें तो बचेगा किसका? करीम का बचेगा। लेकिन यहाँ पे करीम का एक दिन का कार्य आएगा, करीम का एक दिन का कार्य आएगा, ठीक है, करीम का एक दिन का कार्य आएगा एक बटा बारह और एक बटा पंद्रह। हमें पता है तीनों के टेबल में सिक्सटी आता है। कितना आता है? सिक्सटी आता है। सिक्सटी इसका क्या हो गया? एलसीएम हो गया, ठीक है। चार के पहाड़े पे अगर सिक्सटी आपको चाहिए तो वो आएगा फिफ्टीन पे। किस पे? फिफ्टीन पे आएगा सिक्सटी। बारह पाँच से साठ होता है तो ये पाँच आ गया, ठीक है। पंद्रह चौके साठ होता है तो ये चार आ गया, बराबर। पंद्रह में से नौ गए, पाँच और चार नौ, पंद्रह में से नौ को हमने माइनस कर दिया। जब माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा six upon sixty is equal to one upon ten, यानी उसका करीम का एक दिन का कार्य है वन अपॉन टेन, यानी वो पूरा कार्य करेगा कितने दिनों में? टेन डेज के अंदर। कितने दिनों के अंदर? टेन डेज के अंदर। तो ऐसे निकलते हैं ऐसे सवाल, तो बड़े अजीब नहीं होते। आपने सुन-, सोचा होगा कि मैं अजीब बोलूंगा, बड़े ही प्यारे और दुलारे सवाल होते हैं। लेकिन जब हम बेसिक को समझ लेते हैं तो ऐसे प्रश्नों को करना इतना इजी हो जाता है जैसे कि हम अपने आम तौर पर घरों में लड़ना इजी समझते हैं कि कभी भी कोई भी विस्फोट कर दीजिए, लड़ाई हो ही जाएगी। इसी तरीके से कभी किसी भी टाइप का प्रश्न आ जाए, अगर आपका बेसिक स्ट्रांग है, बेसिक, तो आप कर ही लोगे, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। सवाल देने वालों को सवाल देने की जरूरत है। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, अगली क्लास में फिर हम मिलेंगे एक नए प्रश्नों के साथ। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।